नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले इंडिपेंडेंस डे की ढेर सारी शुभकामनाएं आप सबको। जैसा कि मैंने शॉर्ट्स में बताया आप लोगों को कि इस इंडिपेंडेंस डे हम लोगों को प्रण लेना है कि कम से कम एक अच्छा fundamentally strong long term stock हमारे पोर्टफोलियो में जरूर ऐड करेंगे। हम लोगों ने जिस स्टॉक को चूज किया है उसका नाम है CDSL। ये एक डिपॉजिटरी कंपनी है और इस कंपनी की जो फंडामेंटल्स है मुझे पर्सनली बहुत अच्छी लगी। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एंटिटी नहीं हूँ। जो भी मैंने इस वीडियो में एनालिसिस किया है, जो भी मैंने यहाँ पर चीज़ों को देखा है, वो सिर्फ और सिर्फ एडुकेशन पर्पज से है। अगर आप लोग अपना इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो प्लीज़ आप अपना खुद का एनालिसिस भी ज़रूर कर लीजिएगा एक बार, और इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर पूछ लीजिएगा। और हाँ, जो ये पीपीटी आप लोगों को दिख रहा है ये मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप डाउनलोड करके डिटेल में पढ़ सकते हो। ठीक है दोस्तों, सबसे पहला पॉइंट है यहाँ पर monopoly like market position. Monopoly market position कैसे, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि इंडिया में बस दो ही यहाँ पर डिपॉजिटरी है, एनएसडीएल और यहाँ पर CDSL। तो जो भी हम लोग स्टॉक्स खरीदते हैं या बेचते हैं मार्केट में अपने ब्रोकर के थ्रू, वो स्टॉक ब्रोकर का खुद का नहीं होता, वो एक डिपॉजिटरी के थ्रू होकर जाता है। ठीक है, तो जो भी स्टॉक्स यहाँ पर हम लोग परचेस करते हैं तो हमें ये CDSL से मिलता है, और जब हम लोग उसको स्टॉक को बेच देते हैं तो वो CDSL वापस अपने पास रख लेता है। ठीक है, इन चीज़ों के बदले में वो अपना ट्रांजैक्शन चार्ज लेता है, जिसके थ्रू इसका रेवेन्यू जनरेट होता है। एक ऊपर ऊपर मैंने आप लोग बता दिया। दूसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है वो है कि इंक्रीजिंग रिटेल पार्टिसिपेशन। जैसे जैसे इंडिया आगे बढ़ रहा है, रिटेल ट्रेडर्स को धीरे धीरे नॉलेज हो रहा है, मार्केट के बारे में जान रहे हैं, सीख रहे हैं, उनको इसमें पोटेंशियल दिखाई देता है कि हाँ, इसमें अगर हम लोग इन्वेस्ट करके रखें तो हमारा भी प्रॉफिट जो है वो हो सकता है। इसके अलावा म्यूचुअल फंड में लोग एसआईपी के थ्रू भी बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने लग गए हैं। तो आखिरकार घुमा फिरा के बात यही आता है कि जिस तरीके से, जिस स्पीड से रिटेल पार्टिसिपेशन मार्केट में बढ़ रहा है, उस स्पीड से इस कंपनी को जो है आने वाले टाइम में काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ, रेवेन्यू ग्रोथ मिल सकता है। तीसरा जो पॉइंट आता है वो है रेवेन्यू फ्रॉम मल्टीपल स्ट्रीम। जैसा कि आप लोगों को बताया कि CDSL हमारा जो स्टॉक्स है उसको खरीदते बेचते हैं तो उसको डिपॉजिट करना या फिर देना का काम होता है। उसके अलावा देखिए कहाँ कहाँ से इसको पैसे आते हैं। ठीक है, यहाँ पर जो है एनुअल इशूअर चार्ज, ये आपका उनसे लेता है, जो भी आपके एनएससी हो गया, बीएससी हो गया, उनसे लेता है। उसके अलावा जितने भी आप ट्रांजेक्शन्स करते हैं उनका चार्ज हो गया। जो नए कंपनीज लिस्ट होते हैं मार्केट में आईपीओस के थ्रू, उनको भी पैसा देना होता है CDSL को ताकि वो लिस्ट हो सके मार्केट में। उसके अलावा जितने भी कंपनीज होते हैं उनका जो अब ई वोटिंग का टाइम आता है कि जो भी मतलब मेजर डिसीजंस लेने होते हैं किसी कंपनी को, उसमें ई वोटिंग होता है। जितने भी शेयर होल्डर्स होते हैं कंपनी के, उन सबको उसमें पार्टिसिपेट करने का मौका मिलता है। तो जब भी कंपनी ई वोटिंग ऑर्गेनाइज करवाती है तो उस ई वोटिंग सर्विस के लिए CDSL चार्ज करती है कंपनी से। ठीक है, तो इतने सारे जगह से जब पैसा आ रहा है कंपनी को, तो इससे ये समझ में आता है कि कंपनी का बिजनेस है डाइवर्सिफाइड है, एक जगह से पैसा नहीं आ रहा है कि वहाँ पे अगर कुछ गड़बड़ हुआ तो पैसा कंप्लीटली बंद ही हो जाएगा। तो इसका मल्टीपल यहाँ पर डाइवर्सिफाइड यहाँ पर इनकम सोर्स है। दोस्तों चौथा जो पॉइंट निकल कर आता है वो है हाई रिटर्न ऑन इक्विटी। मतलब जब कंपनी का शेयर्स लिस्ट हुआ था मार्केट में उस समय से लेकर अब तक काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है अपने इक्विटी शेयर्स पे, यानी हमारे जैसे शेयर होल्डर्स जो रिटेलर्स हैं अपने मार्केट में उनको काफ़ी अच्छा रिटर्न बना के दिया है लॉन्ग टर्म में। और ये चीज़ ये दर्शाता है कि कंपनी का जो ग्रोथ पोटेंशियल है इसके अच्छे होने के वजह से इसका लॉन्ग टर्म जो रिटर्न निकल कर आया है और आएगा, इसमें हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर सस्टेनेबिलिटी दिखाई देती है, जिस वजह से इसको लॉन्ग टर्म में रखा गया है। पांचवा पॉइंट निकल कर आता है कि ये डिविडेंड भी देती है। देखिए दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। जब भी आप किसी शेयर्स को लॉन्ग टर्म के लिए रखते हैं ना, तो इसका ज़रूरी है कि यहाँ पर डिविडेंड मिलना चाहिए। डिविडेंड असल में होता क्या है, जब भी कंपनी अपने फाइनेंशियल ईयर में कोई प्रॉफिट करती है, मान लीजिए कि दो हज़ार तेईस चौबीस में जो है इस कंपनी ने मान लीजिए दस हज़ार करोड़ का प्रॉफिट किया, ठीक है, इस इस फाइनेंशियल ईयर में, तो ये क्या करेगी, इस दस हज़ार करोड़ में से दो परसेंट या तीन परसेंट जो है, मतलब वो डिपेंड करता है कंपनी पे, वो कितना दो परसेंट तीन परसेंट का जो है as a dividend pay out करेगी। कैसे पे आउट करेगी, फॉर एग्जांपल पचास रुपये पर शेयर आपको डिविडेंड मिला इस साल में, ठीक है। ये होता है लॉन्ग टर्म। इसमें आप शेयर बेचेंगे खरीदेंगे उसका तो अलग पेमेंट होता है, बट ये एक डिविडेंड होता है जो कंपनी आपको एज अ गिफ्ट देती है। अगर यहाँ इसकी मार्केट कैप की बात करें तो इसका मार्केट कैप यहाँ पर छब्बीस हज़ार आठ सौ छियानवे करोड़ है। हालांकि मिड कैप में ही आया, लार्ज कैप तो नहीं बना, बट हाँ यहाँ पर जो है इसका मार्केट कैप छब्बीस हज़ार करोड़ का है, तो काफ़ी बेकार वैल्यूएशन का कंपनी नहीं है, काफ़ी अच्छा है। और करंट प्राइस इसका पच्चीस सौ के जोन में चल रहा है ये फिलहाल अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। इसका इस साल का जिसका जो लो था वो ग्यारह सौ का था और हाई जो इसने मारा है इस साल वो छब्बीस सौ अड़सठ का हाई मारा है। स्टॉक जो है फिफ्टी सिक्स के पी पे चल रहा है, थोड़ा सा ओवर वैल्यूड है यहाँ पर, बट आगे चल कर अगर यहाँ पर एक टाइम वाइज करेक्शन हमें देखने को मिले, मतलब कंपनी कुछ दिन रुके इसी प्राइस जोन में और उसके बाद जब ब्रेकआउट करेगा तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर हमें जो है मोमेंटम देखने को मिल सकता है आने वाले टाइम में। इसका जो बुक वैल्यू है वो एक सौ चालीस पर शेयर के हिसाब से है। डिविडेंड इसका जीरो पॉइंट सेवेंटी एट परसेंट, ठीक है। R O C E return on capital expenditure चालीस परसेंट का मतलब प्रॉफिट जनरेट कर लेती है अपने सेटअप से। और यहाँ रिटर्न ऑन इक्विटी थर्टी वन परसेंट का इसका जो है इक्विटी शेयर्स पर रिटर्न है अभी तक का। और यहाँ पे जो फेस वैल्यू है दस रुपए का। तो यह फंडामेंटल्स ठीक ठाक है, बहुत अच्छा फंडामेंटल्स नहीं है, बट हाँ यहाँ पर एक चीज़ हम लोगों को जो है इंतजार करना पड़ेगा, वो है इस पीई का। पीई यहाँ पर जब तक कूल डाउन नहीं हो जाता है तब तक यहाँ पर बड़ा चंक नहीं डाला जा सकता है। थोड़ा थोड़ा करके एस I P के मोड में इन्वेस्ट कर सकते हैं या फिर यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। एकाएक ढेर सारा क्वांटिटी लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हम लोग जानते हैं यहाँ पे इसको स्टॉक को लॉन्ग टर्म में हम लोग इसको रखने वाले हैं, तो धीरे धीरे करके हम लोग इसमें क्वांटिटी बढ़ाएंगे, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर अगला पॉइंट आता है स्वॉट एनालिसिस। स्वॉट एनालिसिस क्या है भाई? स्वॉट में एस का मतलब हो गया स्ट्रेंथ, ठीक है, डब्लू का मतलब हो गया वीकनेस, ठीक है, और ओ का मतलब हो गया अपॉर्चुनिटी, ठीक है, और टी का मतलब हो गया थ्रेट्स, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाला एरिया जो है ये एस हो गया, ये वाला एरिया डब्लू हो गया, ये वाला हो गया ओ और ये वाला हो गया टी, ठीक है। तो स्ट्रेंथ क्या क्या है, तीन साल में इसने 86% से ज़्यादा का रिटर्न बना के दिया है। रेवेन्यू जो है वो यहाँ पर 31% जो है लास्ट ईयर से ज़्यादा निकल कर आया है इस साल। आरओई इसका 31% जो कि बहुत इंप्रेसिव है। डिविडेंड थोड़ा सा यहाँ पर वीक है, ठीक है। डिविडेंड यहाँ पर जो है वो थोड़ा सा कम मिल रहा है यहाँ पर। डिविडेंड इसको जो है कम से कम यहाँ पर तीन या दो परसेंट का देना चाहिए था, लेकिन ये zero point seventy eight percent का डिविडेंड है, मतलब एक परसेंट से भी कम। तो डिविडेंड इसका थोड़ा वीक है, बट हाँ जैसे जैसे इसका रेवेन्यू ग्रोथ हम लोग को देखने को मिलेगा आने वाले टाइम में, तो शायद इसे डिविडेंड भी बढ़ा देगा आगे चल के। बट यहाँ डिविडेंड दे रहा है, ये कम बात नहीं है। दोस्तों इस स्टॉक को ले सकते हैं, इसमें क्या अपॉर्चुनिटी दिखाई देती है? तो यहाँ पर जितने डी I Is हैं, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल, ठीक है, जैसे हमारे बैंक्स हो गया, एल आई सी हो गया, ये सब जैसे हमारे डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन जो मतलब बड़े वॉल्यूम में ट्रेड करते हैं, उनका जो होल्डिंग है यहाँ पर साढ़े तीन परसेंट के आसपास जो है बढ़ा है इस कंपनी में। तो ये दिखाता है कि आने वाले टाइम में हमारे देश के जो इन्वेस्टर्स हैं उनको लगता है कि हाँ ये कंपनी में ग्रोथ पोटेंशियल है, इस वजह से उन्होंने अपना स्टेक इस कंपनी में बढ़ाया है। दोस्तों इसमें थ्रेट क्या है, जो अपने फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं, मतलब इंडिया के बाहर से जो पैसा डालते हैं, उन, उनका जो स्टेक है यहाँ पर धीरे धीरे घटा है, करीब साढ़े चार परसेंट नहीं, साढ़े चार परसेंट नहीं, फोर पॉइंट वन सेवन परसेंट जो है वो घट गया इस कंपनी से स्टेक, जो कि ये दिखाता है कि कंपनी में थोड़ा सा इन लोगों को, मतलब बाहर वाले इन्वेस्टर्स को ये लगता है कि कंपनी जो है थोड़ा ओवर वैल्यूड है। बात सही भी है, थोड़ा सा ओवर वैल्यूड है, बट हाँ एक टाइम करेक्शन इसमें आ जाता है एक साल का, तो मेरे हिसाब से ये फिर एक अच्छे भाव पर ये आ जाएगा और इसको रखने में कोई दिक्कत नहीं है। रेवेन्यू ब्रेकअप देख लेते हैं कैसे कैसे रेवेन्यू इसको आता है, ठीक है। एनुअल जो है इस बार इनकम जो है इसको 34% वहां से आ जाता है, ट्रांजैक्शन चार्जेस से 32% आता है इसका income, IPO corporate action income जो होता है वहां से 17% आ जाता है, कुछ अदर इनकम भी है 17% वहां से आ जाता है, ठीक है। इसके अलावा इस कंपनी ने खुद ओएनडीसी में जो है इन्वेस्ट किया है। क्या कह रहा है भाई कि कंपनी जो है ओएनडीसी में जो है 100 करोड़ के आसपास का इन्वेस्टमेंट करके रखा है फरवरी 2024 में, जो कि करीब 1.54% इक्विटी शेयर्स होता है। ओएनडीसी क्या है, तो ये जो है पब्लिक के डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने का और बनाने का काम करता है। कहाँ, तो इंडियन डिजिटल कॉमर्स इकोसिस्टम में, ठीक है, यानी डिजिटलाइजेशन मान लीजिए, उसमें इसका इन्वेस्टमेंट है करीब 1.5% का। दोस्तों यहाँ पर अब रिस्क फैक्टर भी देख लेते हैं कि कंपनी को आगे चल करके क्या-क्या रिस्क झेलना पड़ सकता है। एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर होने के नाते हमें कंपनी के प्रॉस और कॉन्स दोनों पता होना चाहिए। रेगुलेटरी रिस्क का यहाँ पर है इसको सामना करना पड़ सकता है आगे चल करके। फॉर एग्जांपल सेबी जैसे हमारे देश की रेगुलेटरी है, अगर वो उसने कुछ एक्शन लिया वैसा कुछ जो इसके फेवर में ना हो, तो इससे इसका जो है इम्पैक्ट CDSL में पड़ सकता है।
टेक्नोलॉजिकल डिसरप्शन, मतलब अगर कुछ नया टेक्नोलॉजी आता है, टेक्नोलॉजी में इंप्रूवमेंट आता है, अगर CDSL उसको अडेप्ट नहीं कर पाया आगे चल करके, इनोवेशंस में अपने आप को अडेप्ट नहीं कर पाया, तो आगे चल करके हो सकता है कि CDSL को कोई और कंपनी बीट कर दे या फिर ये पीछे हो जाए, तो वहाँ पर जाकर फेल कर सकता है। मार्केट कंपटीशन, क्योंकि अभी फ़िलहाल दो ही कंपनी है, एनएसडीएल और CDSL, तो अभी फ़िलहाल तो इसका मार्केट कंपटीशन नहीं है, लेकिन आगे चल करके टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट अगर आ जाता है और उस चीज़ को अडेप्ट नहीं कर पाई और कोई तीसरा एक्स वाई जेड आ गया, ठीक है, तो उस एक्स वाई जेड को अगर अपॉर्चुनिटी मिला और टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट कर लिया अपने कंपनी में, तो हो सकता है कि CDSL और एनएसडीएल को यहाँ पर मार्केट कंपटीशन का सामना करना पड़ सकता है, जिससे कि इसका जो डिपॉजिटरी इनकम है वो घट घट सकता है आगे चल करके, जो कि इसके रेवेन्यू को बहुत ज़्यादा गिरा देगी, ठीक है। तो अगर ये सारे रिस्क आपको लगता है अपने एनालिसिस से कि ये इस, इन, इन सारे चीज़ों का प्रॉब्लम नहीं आएगा इस कंपनी में, तो बिल्कुल आप यहाँ पर लॉन्ग टर्म बने रह सकते हैं। कंपनी का जो है यहाँ पर प्रॉस क्या है, यानी अच्छाइयाँ क्या क्या है। कंपनी जो है अपना जो डेप्ट है यानी कि लोन है अपना, वो घटा रही है धीरे धीरे, और अब जो है अब जाकर के 2024 में जाके लगभग डेप्ट फ्री हो चुकी है, यानी कि अब कंपनी के पास ज़्यादा लोन नहीं है बाहर से, ठीक है। Company has expected to give good quarter, ठीक है, अभी एक्सपेक्टेशन भी है कि कंपनी आने वाले क्वार्टर्स में अच्छा रिजल्ट देगी। Company has delivered good profit with 29% CAGR over last five years. Last पाँच साल में 29% का कैगर यानी एनुअल कह लीजिए कि ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिल रहा है इसमें। कंपनी हैज गुड आरओई, अभी बताया आप लोगों को, रिटर्न ऑन इक्विटी काफ़ी अच्छा तीस परसेंट के आसपास इसका रिटर्न ऑन इक्विटी है। Company has been maintaining healthy dividend pay out, ठीक है, यहाँ पर डिविडेंड भी समय समय पर देते रहती है कंपनी, तो ये भी अच्छी बात है। और मीडियम सेल्स ग्रोथ है, लास्ट दस सालों में करीब अठारह परसेंट का यहाँ पर सेल्स देखा गया है। लास्ट दस साल के हिसाब से अठारह परसेंट ज़्यादा जो है यहाँ पर सेल्स ग्रोथ देखा गया है। कौन यानी कि बुराइयाँ क्या क्या है, स्टॉक जो है अपने रियल वैल्यू यानी बुक वैल्यू से अट्ठारह गुना ज़्यादा चल रहा है, ये ये आम बात है, होता है ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पर ये अट्ठारह गुना ज़्यादा जो चल रहा है, इसका काट है कि अगर इस स्टॉक में एक टाइम वाइज करेक्शन आ जाए, टाइम वाइज मतलब मार्केट इसका इसका जो शेयर है कुछ एक प्राइस जोन में काफ़ी समय तक ट्रेड करते रहे, रुका रहे, तो यहाँ पर जो है ये थोड़ा कूल डाउन हो जाएगा, ठीक है। प्रमोटर होल्डिंग जो है वो थोड़ा सा घटा है, पंद्रह परसेंट के आसपास प्रमोटर होल्डिंग हो चुका है अब इसका। Promoter holding has decrease from last three years पाँच परसेंट, लास्ट तीन सालों के मुकाबले पाँच परसेंट जो है वो स्टेक जो है घटा दिया है प्रमोटर्स ने। आखिर जान लीजिए इतना बात कि प्रमोटर्स जब स्टेक बेचते हैं तो वो या तो किसी बड़े इन्वेस्टर के पास जाता है या तो हम जैसे रिटेलर्स के पास वो पैसा मतलब वो स्टेक्स आता है यानी शेयर्स आता है, ठीक है। तो डरने की बात नहीं है, वो शेयर जो है वो गायब नहीं हुआ मार्केट में, वो किसी प्रमोटर के पास यानी कंपनी के जो अपने ओनरशिप का जो शेयर है वहां से हम लोग को रिटेलर्स को मिला, ठीक है, ऐसा समझिए। तो यहाँ पे कुछ विशेष डरने की बात नहीं है। दोस्तों ये है CDSL का मंथली चार्ट।
और जैसा कि आप सब यहाँ पर देख सकते हैं 2022 के पहले इसने जो हाई लगाया था वो जोन था करीब ग्यारह नहीं सोलह सौ सत्रह सौ के जोन में था, ठीक है। ये सोलह सौ का जोन है, ठीक है। तो यहाँ से इसको ब्रेकआउट मिला और अच्छा खासा मतलब 2024 के स्टार्टिंग से लेकर के 24 के मिड तक ये इसने अच्छा खासा कंसोलिडेट कर लिया यहाँ पर, ठीक है। तो ये जब भी कोई कंसोलिडेशन होता है चार्ट पे तो इसको हम लोग बोलते हैं टाइम वाइज करेक्शन, ठीक है। तो यहाँ पर करेक्शन हो गया टाइम वाइज, मतलब इस रियल वैल्यूएशन पे पहुंच गया ये, ठीक है। अब यहाँ से ब्रेकआउट किया, यानी कि ये अभी फिलहाल ओवर वैल्यूड चल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर ये एक सही भाव पे कब आएगा, जब इस जोन में कुछ दिन कंसोलिडेट कर जाए, ठीक है। 2025 2024 के लास्ट लास्ट तक अगर यहाँ पर कंसोलिडेट कर जाए, इसको ब्रेकआउट ना दे, तो यहाँ से जब ब्रेकआउट करेगा तो फिर अगला बार जब ये ब्रेकआउट करेगा तो करीब बत्तीस सौ का टारगेट निकल कर आएगा। ठीक उसी तरीके से फिर यहाँ पर कुछ दिन रुकने के बाद अच्छा मतलब प्राइस एक्शन बनना चाहिए, ठीक है। प्राइस एक्शन बनाते हुए निकलता है अगर, तो मेरे हिसाब से ये फिर धीरे धीरे करके धीरे धीरे करके मेरे हिसाब से ये 2026 तक 2026 तक लॉन्ग टर्म में मतलब मैं जोड़ रहा हूँ यहाँ पर कि 4000 के जोन में पहुंच जाएगा ये, ठीक है ना। तो इस हिसाब से मैं देखता हूँ कि कंपनी का जो ग्रोथ पोटेंशियल है काफ़ी बढ़िया है। 2026 के बाद क्या होगा मैं नहीं जानता, बट हाँ मेरे को लग, लगता है कि ये फंडामेंटली अभी इतना स्ट्रांग है कि ये 4000 के जोन तक जा सकता है। अब ये 2025 में भी हो सकता है, 2026 में भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि कंपनी कैसा किस स्पीड से काम करती है या फिर हमारा जो रिटेल पार्टिसिपेंट है वो किस स्पीड से बढ़ता है। तो CDSL के ऊपर मेरा In-Depth Analysis आपको कैसा लगा प्लीज लाइक करके वीडियो को जरूर सपोर्ट कीजिएगा। और, और किसी तरीके का कोई सुझाव, शिकायत या सवाल हो तो नीचे कमेंट में जरूर पूछिए, मैं आपका जवाब दूंगा वहां पर। और हमारा फ्री टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जहां पर pre market index analysis chart post किए जाते हैं मार्केट खुलने से पहले, तो वह वहां पर फ्री में देखने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। और जो लोग इक्विटी में इंटरेस्टेड हैं, इक्विटी ट्रेड सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं कैसे कोई शेयर्स एक डिमांड जोन बनाता है, एक सप्लाई जोन बनाता है, ये सारी चीज़ें सीखना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं हमारा सपोर्ट ग्रुप, जो कि यहाँ पर नीचे व्हाट्सअप नंबर पर आपको कॉन्टैक्ट करने के बाद प्रोसेस बताया जाएगा, ठीक है। और ज्वाइन करने के बाद मिलते हैं लाइव मार्केट में सपोर्ट ग्रुप में। Till then keep investing, keep growing your wealth. मिलते हैं अगले वीडियो में। टिल then अपना ख्याल रखिएगा। गुड बाय, जय हिंद।